Saving करना बहुत ज़रूरी है और बच्पन से ही हमारे अंदर हमारे पेरंस saving की आदट डालना शुरू कर देते हैं As it helps, जब हम अपनी tax planning या monthly budgeting कर रहे होते हैं तब भी हमारे को savings पे अलग से ध्यान देना होता है और उसका एक बहुत बड़ा component होता है tax saving अब ATD से tax saving कैसे करनी है ये तो हम आपको इस वीडियो में पहले ही समझा चके हैं जानने के लिए इस वीडियो को ज़रूर देखें लिंक हमने नीचे description में दे दिया है बट आज के इस वीडियो में we will talk about ways in which you can save health insurance premium जानने के लिए इस वीडियो में बने रही है इंशॉरंस के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले और नीचे दिये गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको लेटिस वीडियो का notification मिल जाए तो बिना समय वेस्ट किये पढ़ाफट से शुरू करते हैं यानि की आपकी एच जितनी जादा होगी आपको प्रीमियम भी उतना ही भरना पड़ेगा क्योंकि विद एच हमारे को different medical issues होने के chances भी जादा होते हैं इसलिए health insurance लेने में देरी मत कीजे जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी health insurance ले लीजे opt for family floater plans अगर आप अपनी family में और भी लोगों के लिए health insurance ले रहे हैं तो कोशिश करें कि एक family floater plan ले इस एक plan के अंडर आपकी पूरी family cover हो जाएगी तो आपको individual plans लेने की जरुरत नहीं है और individual premiums देने की भी जरुरत नहीं है eventually आप annually बहुत सारा amount save कर सकते है separate health plans for elderly parents अगर आपके parents senior citizens हैं तो better रहेगा कि आप उनके लिए senior citizen plan ले senior citizen plans के बारे में अच्छे से जानने के लिए हमारे ये video जरूर देखें link हमने नीचे description में दे दिया है buy a basic health cover अगर आप एक comprehensive plan नहीं afford कर सकते तो एक basic health insurance plan opt कर ले obviously comprehensive plans are always better opt for a long policy term अपने health insurance premium को कम रखने का एक और अच्छा तरीका होता है कि आप एक longby duration की policy ले plans that come with a tenure of 2-3 years are better than annual plans और उपर से आप एक longby term की policy पर discounts भी earn कर सकते हैं make sure you choose your coverage wisely अपने सारी health needs को assess करके अपने लिए एक सही plan लेना भी बहुत जरूरी है opt for a suitable plan as per your requirements इससे आपका budget भी break नहीं होगा और आपका premium भी low रहेगा opt for a top-up health cover अगर आपको अपना premium भी low रखना है और अपनी coverage पर भी compromise नहीं करना तो आप एक top-up health plan separately भी ले सकते हैं इसमें आपको एक additional medical coverage मिलेगा over and above your regular health plan ये उन लोगों के लिए एक बहुत अच्छा option है जिनके पास एक existing health plan तो है पर उनको additional coverage चाहिए for emergencies leading a healthy lifestyle ये तो हम सब ही को पता है कि the healthier lifestyle that we lead the longer we live and the healthier as well इससे ये फाइदा भी होता है कि अगर आपके पास कोई pre-existing medical conditions नहीं है अगर आप एक non-smoker, non-alcoholic हैं तो आपका premium वैसे ही कम होगा and last but not the least compare and buy policies online buying insurance online is one of the best ways to reduce your premium policy bazaar allows you to compare multiple health plans for yourself with different insurers आप उनके premiums, coverage, add-ons हर चीज़ पर उनको compare कर सकते हैं और अपने लिए सही plan ले सकते हैं तो आज ही सही plan चुनने के लिए हमारी website को जरूर visit करें link हमने नीचे description में दे दिया है health insurance लेना आज के time में एक necessity बन चुका है आप इसे avoid नहीं कर सकते ये आपके लिए emergencies में बहुत ही helpful साबित हो सकता है तो अब आप medical insurance लेना तो ignore नहीं कर सकतें लेकिन आप कोशिश कर सकते हैं अपने premiums को कम करने का और वो कैसे ये हमने आपको इस video में समझा दिया है अगर आपको हमारे ये video पसंद आया हो तो इसे like और share जरूर करें अगर आपको कोई भी doubts हैं या आपके कोई भी सुझाव हैं तो हमें नीचे comments में लिखकर जरूर बताएं अगर आपने हमारे चानल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और नीचे दिये गए bell icon को जरूर प्रेस कर लें ताकि आप कोई भी notification miss ना करें मिलते हैं आपसे अगले एक ऐसे ही video में